Hi guys, welcome back to the channel. आज के इस वीडियो का टॉपिक है windows, जिसे MS Windows और microsoft windows भी कहा जाता है। यहाँ से क्वेश्चन आपको एग्ज़ाम में ज़रूर देखने को मिलेगा, चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो। तो इस टॉपिक को अच्छे से कंप्लीट करके जाइए ताकि यहाँ से जो भी क्वेश्चन आए आप उसका आंसर दे पाएँ। साथ ही साथ हम windows से रिलेटेड कई शॉर्टकट की को भी डिस्कस करेंगे। जितने क्वेश्चन को प्रैक्टिकल के माध्यम से दिखा सकते हैं प्रैक्टिकल भी करेंगे ताकि चीज़ें आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आए। तो ये टॉपिक आपके एग्ज़ाम प्रोस्पेक्टिव से मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो जाता है। विदाउट डिले आगे बढ़ते हैं। Question number one, Windows operating system was developed by which company? Windows operating system किस कंपनी द्वारा विकसित किया गया था? राइट आंसर होगा सी, माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने windows ऑपरेटिंग सिस्टम को डेवलप किया था। Windows 95, Windows 98, Windows NT and Windows Vista are known as. यहाँ पे जो आप Windows 95, 98, Windows NT और windows विस्टा देख रहे हैं, इन्हें किस नाम से जाना जाता है? Processor, operating systems, domain names, modems. Answer क्या होगा? बी, ऑपरेटिंग सिस्टम्स के सभी एग्जाम्पल हैं। Windows operating system is a, अगर क्वेश्चन पूछे कि windows ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, open source software, proprietary software, both of these, none of these. सही आंसर क्या होगा? B, proprietary software. तो सबसे पहले समझते हैं ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर क्या होता है। ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो यूज़र किसी भी पर्पस से अपने सिस्टम में रन कर सकता है, डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है, स्टडी कर सकता है और उसे ज़रूरत पड़े तो मॉडिफाई भी कर सकता है। For example Linux. Proprietary software की बात करें तो ये ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर का जस्ट उल्टा होता है, इसीलिए इसे क्लोज्ड सोर्स सॉफ्टवेयर भी कहा जाता है, जिसका मीनिंग है सॉफ्टवेयर जो कंपनी के द्वारा ओन किए जाते हैं, कंपनी के परमिशन के बिना कोई यूज़र इसे डिस्ट्रीब्यूट और डुप्लीकेट नहीं कर सकता है। यूज़र को प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर यूज़ करने के लिए सॉफ्टवेयर कंपनी को पे करना पड़ता है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल नहीं होता है। एग्जाम्पल माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2007। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं।
Various applications and documents are represented on the Windows desktop by. Windows desktop पर कई एप्लीकेशन और डॉक्यूमेंट्स रिप्रेजेंट किए जाते हैं किसके द्वारा? Graph, label, icons, symbols. Answer क्या होगा? सी, आइकन्स के द्वारा रिप्रेजेंट किए जाते हैं windows डेस्कटॉप पे एप्लीकेशन और डॉक्यूमेंट। आप यहाँ पे देख सकते हैं। In which year Microsoft released Windows 10? Microsoft ने Windows 10 किस ईयर रिलीज किया था, यानी कि जारी किया था? आंसर होगा डी, 2015 में। In Windows 10 what is the shortcut key to take a screenshot of the entire display and save? Windows 10 में इंटायर डिस्प्ले का स्क्रीनशॉट लेने की शॉर्टकट की क्या है? तो सभी को एक बार अच्छे से रीड कर लीजिए। राइट आंसर क्या होगा? D, window key plus P R T S C N. इसे कहते हैं प्रिंट स्क्रीन की को एक साथ प्रेस करते हैं तो आप इंटायर डिस्प्ले का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पे आप कीबोर्ड में भी देख सकते हैं, ये है विंडो लोगो की। इसके साथ में आपको इस की को प्रेस करना है तो आप जिस भी डिस्प्ले का स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ले सकते हैं। तो चलिए हम प्रेस करते हैं विंडो लोगो की प्लस प्रिंट स्क्रीन बटन। तो इस तरीके से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और ये सेव हो जाता है आपके पिक्चर में जाके स्क्रीनशॉट फोल्डर में। Dash are graphical objects used to represent commonly used application. इनमें से कौन ग्राफिकल ऑब्जेक्ट है जिसका यूज़ आमतौर पर यूज़ किए जाने वाले एप्लीकेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए किया जाता है? तो आंसर क्या होगा? D, G U I, graphical user interface इसकी फुल फॉर्म होती है। ये क्या है? ग्राफिकल ऑब्जेक्ट से जिसका इस्तेमाल होता है जो भी एप्लीकेशन आप इस्तेमाल करते हैं उसके लिए आपको ग्राफिकली दिखाए जाते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 9 देखिए, using the using the dash process it is easy to change the name of the file. किस प्रोसेस का यूज़ करके फाइल का नेम चेंज करना आसान है? Changing, renaming, new name, transforming. Answer होगा बी, रीनेमिंग प्रोसेस का यूज़ करके आप किसी भी फाइल का नेम बहुत ही आसानी से चेंज कर सकते हैं। आपको करना क्या है, चाहे फाइल हो या फोल्डर, किसी का भी नाम अगर आपको चेंज करना है तो सबसे पहले सिलेक्ट करना होगा इस तरीके से। देन आपको राइट क्लिक करना है तो यहाँ पे आपको मिलता है रीनेम का ऑप्शन। यहाँ से आप बड़े ही आसानी से इस फोल्डर का या इस फाइल का नेम चेंज कर सकते हैं। रीनेम की शॉर्टकट की होती है F2। फंक्शन की F2 की मदद से भी आप किसी भी फाइल या फोल्डर को रीनेम कर सकते हैं, याद रखिएगा। Which task runs first when the computer is booted and loads a graphical user interface? जब कंप्यूटर बूट होता है और ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस लोड होता है तो कौन सा टास्क सबसे पहले चलता है? राइट आंसर होगा ए, ऑथेंटिकेशन। ये टास्क जो है सबसे पहले रन होता है कंप्यूटर बूट होने के बाद, जब ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस लोड होता है। Which one is the default word processor for Microsoft Windows? Microsoft Windows का डिफ़ॉल्ट वर्ड प्रोसेसर कौन सा है? हमने एम एस ऑफिस का डिफ़ॉल्ट वर्ड प्रोसेसर बताया था, एम एस वर्ड होता है। तो आप बताइए windows, microsoft windows का डिफ़ॉल्ट वर्ड प्रोसेसर कौन सा है? इनमें से दिया गया है word pad, note pad, M S Word, M S Paint. Answer होगा ए, वर्ड पैड। ये माइक्रोसॉफ्ट विंडो का डिफ़ॉल्ट वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर है, याद रखिएगा। इसे ओपन करने से इंटरफेस कुछ इस तरह का दिखाई देता है। Which function key needs to be pressed during reboot to enter in safe mode of a Windows machine? Windows machine के सेफ मोड या ट्रबल शूटिंग मोड में एंटर करने के लिए रिबूट के दौरान कौन सी फंक्शन की प्रेस करनी पड़ती है? तो आंसर होगा बी, एफ एट की। फंक्शन की एफ एट का इस्तेमाल करके आप windows मशीन के सेफ मोड में एंटर कर सकते हैं रिबूट के दौरान। Which of the following keyboard shortcuts can be used to open File Explorer in Windows 10 system? Windows 10 system में फाइल एक्सप्लोरर ओपन करने के लिए निम्नलिखित में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? आंसर होगा डी, विन प्लस ई, यानी कि आपको कीबोर्ड में प्रेस करना है विंडो लोगो की, जिसे शॉर्ट में विन कहते हैं, इसके साथ में ई जब आप प्रेस करते हैं तो फाइल एक्सप्लोरर ओपन हो जाता है।
This is a centralized place to view all maintenance and system messages. It is displayed by a flag like icon on the taskbar. It is called the. Question क्या पूछ रहा है? ये एक सेंट्रलाइज्ड प्लेस है जो सभी मेंटेनेंस और सिस्टम मैसेजेस को देखने के लिए टास्क बार पर एक फ्लैग जैसे आइकन द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है या डिस्प्ले किया जाता है। इसे क्या कहते हैं? Action center, media center, user account center, update center. Answer होगा ए, एक्शन सेंटर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम लोग डेस्कटॉप पे आ चुके हैं। टास्क बार सबसे बॉटम में होता है। ये जो आप ऑप्शन देख रहे हैं ना, अभी लेटेस्ट वाला में कुछ इसी तरीके से दिखाई देता है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं एक्शन सेंटर ओपन हो जाता है, जहाँ पे आप सभी सिस्टम रिलेटेड मैसेजेस को देख सकते हैं। या फिर आप इस पर राइट क्लिक करके ओपन एक्शन सेंटर पे क्लिक करके भी एक्शन सेंटर को ओपन कर सकते हैं। तो ये दोनों तरीके से आप देख सकते हैं। यहाँ पे जितने भी सिस्टम से रिलेटेड मैसेजेस होते हैं, चाहे वो अपडेट हो, नोटिफिकेशन हो, सभी चीज़ें देखने को मिलेंगी। What does the XP stand for in Windows XP? Windows XP में XP का मीनिंग क्या है? राइट आंसर क्या होगा? B, experience. Windows XP बहुत ही पॉपुलर ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसका यूज़ मुख्य रूप से एटीएम मशीन्स में किया गया। What is the name of the new built in browser included in Windows 10? Windows 10 में included new built in browser इनमें से कौन सा है? Opera, Edge, Cortana, Explorer. Answer होगा B, Edge. Windows operating system is, Windows operating system क्या है? C U I, G U I, both of these, none of these. Answer क्या होगा? बी, जी यू आई, यानी कि ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस होता है Windows ऑपरेटिंग सिस्टम, जिसमें आपको जितने भी एप्लीकेशन वगैरह हम यूज़ करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, वो ग्राफिकली रिप्रेजेंट किए जाते हैं, जिसे भी आप एक्सेस करना चाहते हैं उस पर डबल क्लिक करके कर सकते हैं।
जिसमें कीबोर्ड का भी इस, कीबोर्ड नहीं माउस का इस्तेमाल हम कर सकते हैं GUI में। अब इस क्वेश्चन को देखिए, Windows command prompt is, Windows command prompt जो है ये क्या है? CUI है, GUI है, बोथ ऑफ these है, नन ऑफ these है। तो आंसर हो जाएगा ए, CUI होता है Windows कमांड प्रॉम्प्ट, जिसकी फुल फॉर्म होती है कैरेक्टर यूज़र इंटरफेस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आप कैसे Windows का कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको कीबोर्ड में विंडो प्लस आर की जैसे ही आप प्रेस करते हैं, रन कमांड या रन डायलॉग बॉक्स ओपन होता है। यहाँ पे आपको टाइप करना है CMD, एंटर प्रेस कीजिए। तो ये जो आप ब्लैक स्क्रीन देख रहे हैं इसे कहते हैं Windows कमांड प्रॉम्प्ट और कैरेक्टर यूज़र इंटरफेस, जिसमें आप कीबोर्ड के माध्यम से काम कर सकते हैं, माउस का इस्तेमाल नहीं होता है। BIOS, BIOS is used by, जिसकी फुल फॉर्म होती है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। इसका इस्तेमाल किसके द्वारा किया जाता है? Output devices, microprocessor, operating systems, hardware. Answer होगा सी, ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम का यूज़ किया जाता है। Date and time are available on the desktop at. Date और टाइम आपके डेस्कटॉप पे कहाँ पे अवेलेबल होता है? कीबोर्ड में, recycle bin, my computer, task bar. Answer क्या होगा? डी, टास्क बार में। तो ये है हमारा डेस्कटॉप, सबसे बॉटम में होता है टास्क बार और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है date and time. On the task bar the time is shown in the, देखिए पिछले क्वेश्चन में हमने देखा कि कंप्यूटर में डेट और टाइम आपको कहाँ पे डिस्प्ले होता है, तो आंसर था टास्क बार में। अब क्या बताना है, टास्क बार में कहाँ पे आपको डेट और टाइम जो है ये डिस्प्ले होता है। तो start menu, scroll bar, desktop, notification area और ट्रे। तो आंसर होगा डी, नोटिफिकेशन एरिया और इसे ट्रे या फिर सिस्टम ट्रे भी कह सकते हैं। यहाँ पे आपको टास्क बार में डेट और टाइम दिखाई देता है, जो ये है, इसे कहते हैं notification area. NTFS stands for dash and it was developed by. NTFS का मीनिंग क्या है और इसे किसके द्वारा डेवलप किया गया था?
तो आंसर होगा C, new technology file system N T F S का फुल फॉर्म होता है। इसे विकसित किया गया था माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा। Which of the following is not an example of an operating system? निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम का एग्जाम्पल नहीं है? Windows 10, B S D Unix, Microsoft Office XP, Red Hat Linux. Answer क्या होगा? सी, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सपी। ये ऑपरेटिंग सिस्टम का एग्जाम्पल नहीं है। बाकी जो आप तीन नेम यहाँ पे देख रहे हैं ये सभी हैं। What is the full form of G U I? G U I का फुल फॉर्म क्या होता है windows में? तो आंसर आपको हमने बताया है, graphical user interface. What is the full form of C U I? C U I का फुल फॉर्म क्या होता है windows में? तो आंसर होगा character user interface. What is the full form of DOS operating system? D O S का फुल फॉर्म क्या है? आंसर है A, disk operating system. Microsoft released their first G U I based O S dash in 1985। Microsoft ने 1985 में अपना पहला G U I graphical user interface based operating system develop किया था, रिलीज किया था, और वो इनमें से कौन सा है? तो आंसर क्या होगा? C, Windows 1.0। Which of the following Windows does not have a start button? निम्नलिखित में से किस विंडो में स्टार्ट बटन नहीं है? Windows 7, 8, XP, all of this. Answer है बी, windows 8 में स्टार्ट बटन नहीं है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। What is the full form of C L I? C L I का फुल फॉर्म क्या है? तो आंसर हो जाएगा बी, कमांड लाइन इंटरफेस। याद रखिएगा, जहां पे काम कमांड के थ्रू किया जाता है, यानी कि कीबोर्ड के माध्यम से आप काम कर सकते हैं। How much minimum storage space is required for Windows 11? Windows 11 के लिए मिनिमम कितना स्टोरेज स्पेस की ज़रूरत पड़ती है, रिक्वायरमेंट होती है? At least sixteen G B, thirty two G B, sixty four G B या फिर one twenty eight G B. Answer है सी, एटलीस्ट सिक्सटी फोर जी बी, यानी कि कम से कम आपको चौंसठ जी बी स्पेस की ज़रूरत पड़ती है, तभी आप windows 11 को इंस्टॉल कर सकते हैं।
Which window is used for PC, business desktop, laptop and servers? तो इन सभी के लिए windows 2000 का इस्तेमाल किया जाता है। In Windows 10 biometric login feature has been named. Windows 10 में बायोमेट्रिक लॉगिन फीचर को क्या नाम दिया गया है? Windows hello, Windows bio, Windows padlock, Windows instant. Answer होगा A, Windows hello. Windows database is called. Windows के डेटाबेस को क्या कहा जाता है? सेल, कर्नल, windows एक्सप्लोरर या फिर रजिस्ट्री। आंसर होगा डी, रजिस्ट्री। windows डेटाबेस को रजिस्ट्री कहा जाता है। Released date of Windows operating system is. Windows operating system की रिलीज डेट क्या है? तो आंसर क्या होगा? D, twentieth November 1985। Windows operating system was written in. Windows operating system को किसमें लिखा गया था, यानी कि किस लैंग्वेज का इस्तेमाल करके windows ऑपरेटिंग सिस्टम को लिखा गया था? तो यहाँ पे दिया गया है JavaScript, C, Visual Basic, all of this. तो आंसर होगा डी, इन सभी लैंग्वेज का इस्तेमाल किया गया था windows ऑपरेटिंग सिस्टम को लिखने के लिए। Latest version of Windows OS is. Windows operating system का लेटेस्ट वर्जन कौन सा है? Windows 9, 10, 11, 12। आंसर होगा C, Windows 11। Help menu is available at which button? Help menu किस बटन पर अवेलेबल है? End, start, restart, turn off. Answer होगा बी, स्टार्ट बटन पे। The task bar is located. Task bar कहाँ पे स्थित है आपके सिस्टम में? ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, हमने डिस्कस भी कर लिया है कि टास्क बार कहाँ पे स्थित होता है, at the bottom of screen. तो यहाँ पे देख सकते हैं ये है डेस्कटॉप स्क्रीन। सबसे बॉटम में जो आप लाइन यहाँ से यहाँ तक देख रहे हैं इसे कहा जाता है टास्क बार, जिसमें डेट और टाइम, जितने भी एप्लीकेशन रन रहते हैं वो सभी, सर्च, टाइप, स्टार्ट बटन, ये सभी लोकेटेड होता है। तो इसे याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछता है। Which of the following operating systems does not implement the multitasking truly? निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीटास्किंग को इम्प्लीमेंट नहीं करता है?
Window 98, window NT, window XP, MS DOS. Answer क्या होगा? डी, एम एस डोस जो है ये मल्टीटास्किंग को इम्प्लीमेंट नहीं करता है क्योंकि ये सिंगल यूज़र सिंगल टास्किंग है। Which of the following operating system do you choose to implement a client server network? Client server network को इम्प्लीमेंट करने के लिए या फिर कह सकते हैं लागू करने के लिए आप निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम चुनते हैं? तो ऑपरेटिंग सिस्टम के नेम दिए गए हैं M S DOS, window, Windows 98, Windows 2000। Answer क्या होगा? D, Windows 2000। Which among the following operating system is command line based? Command line based इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है, यानी कि कमांड लाइन पे आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम निम्नलिखित में से कौन सा है? तो हमने डिस्कस कर लिया है M S DOS, Microsoft disk operating system इसकी फुल फॉर्म होती है, जो कमांड लाइन इंटरफेस हमें प्रोवाइड करता है। सीएमडी कमांड इसे भी कहते हैं। What is the full form of M S DOS? तो एम एस डोस का फुल फॉर्म क्या होता है ये अभी हमने आपको बताया है। बताइए कौन सा ऑप्शन सही है, ए, बी, सी या फिर डी? तो आंसर होगा C, Microsoft disk operating system. Which of the following type of menu shows further sub choices? निम्नलिखित में से किस टाइप का मेन्यू फर्दर यानी कि आगे सब चॉइस डिस्प्ले करता है, शो करता है? Reverse, template, scrolled, pull down. Answer होगा D, pull down. To shut down Windows you need to select dash option from the start menu and then select shut down. Windows को बंद करने के लिए यानी कि शट डाउन करने के लिए आपको स्टार्ट मेन्यू में जाके किस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और फिर शट डाउन का ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। तो दिया गया है setting, account, control panel, power. Answer होगा डी, पावर ऑप्शन को आप सिलेक्ट करेंगे। करना कैसे है, तो हम डेस्कटॉप पे आ चुके हैं। सबसे नीचे इसे कहते हैं स्टार्ट बटन। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप जो ये वाला बटन देख रहे हैं इसे कहते हैं पावर बटन। इस पर क्लिक कीजिए तो यहाँ पे आपको स्लीप, शट डाउन, रीस्टार्ट का ऑप्शन मिलता है।
In any window the maximise button, the minimise button and the close buttons appear on. किसी भी विंडो में मैक्सिमाइज, मिनिमाइज और क्लोज बटन्स आपको कहाँ पे दिखाई देते हैं? Tool bar, title bar, menu bar, status bar. Answer क्या होगा? बी, टाइटल बार। तो यहाँ पे हम कोई भी एक विंडो ओपन कर लेते हैं। तो हमने microsoft windows का वर्ड पैड ओपन किया है। यहाँ पे सबसे टॉप में जो होता है इसे कहा जाता है टाइटल बार, जहाँ पे एप्लीकेशन का नेम और फाइल नेम दोनों लिखा रहता है। यहाँ पे आइए राइट साइड में, इसे कहते हैं मिनिमाइज बटन, इसे रीस्टोर और मैक्सिमाइज बटन कहा जाता है और इस बटन को कहते हैं क्लोज बटन। याद रखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। All the deleted files go to, जितनी भी फाइल आपके सिस्टम से डिलीट कर दी जाती है वो कहाँ जाती है? Recycle bin, task bar, tool bar, my computer. Answer होगा ए, रिसाइकल बिन में जाके सेव हो जाती है। जितनी भी फाइल को आप सिस्टम से डिलीट करते हैं वो अगर परमानेंटली डिलीट कर दिया जाए तो वो सिस्टम में, सिस्टम के रिसाइकल बिन में नहीं जाती है। तो ये है डेस्कटॉप, यहाँ पे आपको मिल जाता है रिसाइकल बिन का ऑप्शन। ये है रिसाइकल बिन का लोगो। जब आप इस पर डबल क्लिक करते हैं तो किसी इस तरीके का इंटरफेस आता है। जितनी भी फाइल हमने डिलीट किया है यहाँ पे आके सेव हो गई है। अगर इसकी ज़रूरत पड़ती है तो हम इस पर राइट क्लिक करके रीस्टोर कर सकते हैं। Start button is located at the dash corner of the task bar. Task bar के किस कॉर्नर में स्टार्ट बटन लोकेटेड है यानी कि स्थित है? Left, right, centre, all of this. तो आंसर क्या होगा? ए, लेफ्ट में। तो ये है नीचे टास्क बार, ये जो आप देख रहे हैं इसे कहते हैं start button. How many different documents can you have open at one time? आप एक समय में कितने अलग-अलग डॉक्यूमेंट ओपन कर सकते हैं? ए, ओनली वन, यानी कि केवल एक ही डॉक्यूमेंट को ओपन कर सकते हैं। B, no more than three, तीन से ज़्यादा नहीं। C, as many as your computer memory will hold, आप उतना कर सकते हैं जितना कि आपकी कंप्यूटर मेमोरी होल्ड कर सकती है, उसका कोई नंबर यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया है। डी, नन ऑफ दिस। तो आंसर होगा C, as many as your computer memory will hold. आप उतने डॉक्यूमेंट्स को ओपन कर सकते हैं जितना कि आपकी कंप्यूटर की मेमोरी होल्ड कर सकती है। वो जीरो भी हो सकती है, एक भी हो सकती है और एक से ज़्यादा भी हो सकती है, यानी कि अनगिनत डॉक्यूमेंट भी हो सकता है।
Zipping a file means, किसी फाइल को जिप करने का मीनिंग क्या होता है? इनक्रिप्टिंग द मैसेज, यानी कि मैसेज को आप प्राइवेट कर रहे हैं ताकि कोई रीड ना कर सके। B compressing the message, C transfer the message, D all of the above. सबसे अप्रोप्रिएट आंसर क्या होगा? B compressing the message. Zip जो है ये एक कॉमन फाइल फॉर्मेट है जिसका यूज़ किया जाता है एक या एक से अधिक फाइल को एक साथ एक ही लोकेशन में कंप्रेस करने के लिए। इससे क्या होता है, फाइल का साइज रिड्यूस हो जाता है, कम हो जा, हो जाता है और इसे आसानी से ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है, यानी कि ट्रांसफ़र किया जाता है, किया जा सकता है, किसी को सेंड किया जा सकता है और सिस्टम में स्टोर करके भी रख सकते हैं। You organize files by storing them in, आप फाइल को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं किस में स्टोर करके, तो आंसर होगा बी फोल्डर्स में। क्वेश्चन नंबर 55 देखिए, you can keep your personal files folders in, आप अपनी पर्सनल फाइल या फोल्डर को कहाँ रख सकते हैं? My documents, my folder, my text, my files. तो आंसर होगा ए, माई डॉक्यूमेंट्स में। Windows 10 belongs to which family of Windows? Windows की किस फैमिली से बिलोंग करता है Windows 10? आंसर होगा बी, Windows NT। NT का फुल फॉर्म क्या होता है? New technology. Which of the following is a file? निम्नलिखित में से कौन सी फाइल है? Floppy disk, magnetic drum, magnetic tape, none of this. तो आंसर क्या होगा? डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि जो भी आप तीन ऑप्शन देख रहे हैं ये सभी स्टोरेज डिवाइस के ऑप्शन है, फाइल का अप्रोप्रिएट स्टेटमेंट नहीं दिया गया है, तो राइट आंसर डी होगा। Microsoft Windows was announced by Bill Gates on, Bill Gates द्वारा microsoft windows की घोषणा कब की गई थी? करेक्ट आंसर होगा सी, टेंथ नवंबर 1983 में। A place that a user can create to store files, वो प्लेस जिसे यूज़र फाइल को स्टोर करने के लिए क्रिएट करता है या बना सकता है, क्या कहा जाता है? Cursor, text, folder, boot. Answer होगा C, folder.
What does G stand for in G U I? G U I में जी का क्या मतलब है? तो हमने जी यू आई का फुल फॉर्म क्या होता है ये डिस्कस कर लिया है। इस तरीके का भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। इसका आंसर होगा A, graphical. What is the shortcut key to refresh Windows? Windows को रिफ्रेश करने की शॉर्टकट की क्या है? आंसर होगा सी, एफ फाइव। फंक्शन की एफ फाइव का इस्तेमाल करके आप windows को रिफ्रेश कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप एक बार माउस से रिफ्रेश करते हैं, देन जितनी बार एफ फाइव की को प्रेस करते रहते हैं आपका windows रिफ्रेश होते रहता है। When you move a file to the recycle bin, it will be immediately deleted from your computer. जब आप किसी फाइल को रिसाइकल बिन में ले जाते हैं यानी कि मूव करते हैं तो वो तुरंत आपके कंप्यूटर से हटा दी जाएगी। क्या ये स्टेटमेंट सही है या नहीं? तो आंसर क्या होगा? बी, नो। ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि जब आप किसी भी फाइल को सिस्टम से डिलीट करते हैं तो वो रिसाइकल बिन में चली जाती है, लेकिन वो आपके कंप्यूटर से तुरंत डिलीट नहीं होती है क्योंकि वो रिसाइकल बिन में सेव है। जब आप परमानेंटली डिलीट करते हैं तब वो रिसाइकल बिन में नहीं सेव होती है, डायरेक्ट सिस्टम से हट जाती है। तो यहाँ पे वो नहीं पूछा गया है। Which processor do Windows 8 support? Windows 8 किस प्रोसेसर को सपोर्ट करता है? आंसर होगा C, x eighty six and A R M. इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? एडवांस्ड रिस्क मशीन्स। तो ये windows 8 के द्वारा सपोर्ट किया जाता है। Which file system Windows 10 uses? Windows 10 किस फाइल सिस्टम को उपयोग करता है यानी कि इस्तेमाल करता है? FAT sixteen, FAT thirty two, N T F S, L M F S. Answer होगा C, N T F S. New technology file system का यूज़ windows 10 के द्वारा किया जाता है। On which device will Windows 8 not run? दिए गए डिवाइस में से किस डिवाइस पर windows 8 रन नहीं होगा? Tablet, laptop, smartphone, desktop. Answer होगा C, smartphone. Question number 66 देखिए, when you double click a file on the desktop it will open in the.
जब आप डेस्कटॉप पर किसी फाइल पर डबल क्लिक करते हैं तो ये किसमें ओपन होती है? तो यहाँ पे दिया गया है default application for that file type, start menu, control panel, most recently opened application. Answer क्या होगा? A, default application for that file type. यानी कि जब आप किसी फाइल पे डबल क्लिक करते हैं तो वो ओपन हो जाती है। तो वो फाइल किस पे ओपन होगी? उस फाइल का जो डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन रहेगा। फॉर एग्जाम्पल, आप डेस्कटॉप पे जाते हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की एक फाइल पे डबल क्लिक करके ओपन करते हैं तो वो फाइल किसमें ओपन होती है? Default application of Microsoft Word. उम्मीद करते हैं डाउट क्लियर हो गया होगा। If the user wants to delete a folder in the disk operating system, he will use the dash command. यदि यूज़र डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम में किसी फोल्डर को डिलीट करना चाहता है, यानी कि हटाना चाहता है, तो वो इनमें से किस कमांड का यूज़ करेगा? R E N, ren command, del command, C D command, M D command, none of these, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो आंसर क्या होगा? बी, डी ई एल, जिसे कहते हैं डेल और डिलीट कमांड। जब आप डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम में किसी फोल्डर को डिलीट करना चाहते हैं तो डेल कमांड के माध्यम से कर सकते हैं। वहाँ पे आपको सिलेक्ट करके डिलीट का ऑप्शन नहीं दिया जाता है, क्योंकि काम कमांड के थ्रू होता है, ना कि माउस के थ्रू, जी यू आई के through. You can only have one user account on a Windows computer. आपके पास windows कंप्यूटर पर केवल एक यूज़र अकाउंट हो सकता है। Is it true और फॉल्स? तो आंसर क्या होगा? बी, फॉल्स। ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि आप जितने यूज़र अकाउंट चाहे क्रिएट कर सकते हैं। Suppose you have several windows open on your desktop but some of them are hidden behind other windows. What is the easiest way to switch on switch to one of the hidden windows? Question को ध्यान से समझिए। मान लीजिए कि आपके डेस्कटॉप पर कई विंडो खुली है, लेकिन उनमें से कुछ अन्य विंडो के पीछे छुपी हुई है, यानी कि कुछ विंडो ऐसी भी होंगी जो आपको दिखाई नहीं दे रही होंगी लेकिन वो ओपन है। तो उस हिडन विंडो को आप किस पर स्विच करके आसानी से ओपन कर सकते हैं, यानी कि एक्सेस कर सकते हैं, उस विंडो में स्विच कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं ए, बी, सी और डी। तो सभी को आप एक बार अच्छे से रीड कीजिएगा, हम आपको डायरेक्ट करेक्ट आंसर बताते हैं। स्ली C, click on click the icon on the task bar, यानी आपको क्या करना है, प्रैक्टिकल से देखते हैं, ज़्यादा अच्छे से आपको समझ में आएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं हमारा माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल ओपन है, लेकिन इस फाइल के पीछे और भी कई सारे विंडो ओपन हैं, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये सभी विंडो ओपन है। अब जो हिडन विंडो है, हम चाहते हैं इस पे बड़े ही आसानी से स्विच कर सकें। हम एक्सेल से पावर पॉइंट में जाना चाहते हैं या एक्सेल से वर्ड में जाना चाहते हैं, तो क्या करेंगे, टास्क बार में इस पे क्लिक जैसे ही करते हैं तो आसानी से स्विच कर सकते हैं। तो ये था क्वेश्चन का meaning. Which of the following is the component of the Windows operating system? इनमें से कौन सा एक Windows ऑपरेटिंग सिस्टम का कंपोनेंट है? तो आंसर क्या होगा? सी, फाइल एक्सप्लोरर। ये है फाइल एक्सप्लोरर का आइकन, आप इसे डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हैं इस तरीके से। एक क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट में लिख के बताना है, अगर आपने सभी चीज़ों को अच्छे से पढ़ा होगा तो इसका आंसर आप दे पाएंगे। Which desktop feature has been included in Windows 10 that was omitted from Windows 8? Windows 10 में कौन सा डेस्कटॉप फीचर इंक्लूड किया गया है जिसे Windows 8 से हटा दिया गया था, या फिर कह सकते हैं Windows 8 में नहीं था? A recycle bin, B gadgets, C start menu, D search via the Windows key. Right answer क्या होगा कमेंट में लिख के बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा।